नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, गुजरात की एक State University है, वहाँ से पीएचडी की नोटिफिकेशन आई हुई है। तो चलिए उसी वेबसाइट पर चल के मैं आपको ले चलती हूँ कि कहाँ पर मतलब कि कौन सी यूनिवर्सिटी में ये नोटिफिकेशन आई हुई है। ओके, तो देखिए इस मतलब कि यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर अगर जाना है पीएचडी की, तो उसके लिए आपको लिखना होगा PhD dot HNGU dot net, इतना आपको लिखना है, तब जाके आपको वो डायरेक्टली आप उसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही चले जाओगे। ओके, ये आ गए हम उसकी ऑफिशियल वेबसाइट है HNGU Hemchandracharya North Gujarat University. Okay, अब यहाँ पर नोटिफिकेशन सबसे पहले पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं बताती हूँ कि कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, कितनी सीट्स है, कितना मतलब कि क्या सिलेबस है, ओके, कौन से सब्जेक्ट में किस लैंग्वेज में एग्ज़ाम होने वाली है, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी। लेकिन पूरा वीडियो देखना है, कुछ बच्चे वीडियो देखते नहीं और बाद में क्वेश्चन करते हैं। ओके, तो वैसे स्टूडेंट को मैं आंसर नहीं देती because बार बार मैं एक ही बात सबको रिपीट नहीं कर सकती, है ना, इसलिए तो वीडियो बनाती हूँ ताकि एक ही बार में सारे बच्चों तक ये बात पहुंच सके। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं उसकी जो एडवर्टाइजमेंट है वो इंग्लिश में है, ओके, और हिंदी गुजराती में भी है। तो सबसे पहले इंग्लिश वाली नोटिफिकेशन हम देख लेते हैं, सबसे पहले नंबर पर ही। ओके, अब ये एक नोटिफिकेशन है, देखिए तो यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जो इसकी एलिजिबिलिटी है तो उसके लिए आपके मास्टर डिग्री के अंदर जो भी मतलब कि जनरल कैटेगरी वाले बच्चे हैं उनके लिए 55% चाहिए, और S C S T S C B C जो भी मतलब कि बच्चे हैं उनके लिए 50% मास्टर डिग्री मतलब कि पीजी के अंदर चाहिए। ओके, उसके बाद यहाँ पर डेट दी हुई है कि आपकी स्टार्टिंग डेट तो जो है वो आज से स्टार्ट हो रही है, मतलब कि आज कौन सी डेट है, 26 मार्च, 26 मार्च से स्टार्ट होगी और 24 अप्रैल, 24 अप्रैल तक ये फॉर्म आप फिल कर पाओगे। ओके, ये बात यहाँ पर बताई गई है। चलिए अब आगे चलते हैं और आगे की नोटिफिकेशन को देखते हैं। ओके, आ, सबसे पहले यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है, उसी को हम ले देख लेते हैं। ओके, चलिए अब ये आ गए एडमिशन रूल्स की बात है। देखो 2021-22 लिखा हुआ है यहाँ पर। ओके, अब यहाँ पर साफ साफ सारी चीज़ें गुजराती में लिखी है, लेकिन मैं हिंदी में आप लोगों से बता दूंगी ताकि आउट स्टेट वाले बच्चे हैं उनको कंफ्यूजन ना हो। ओके, अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो भी ऑनलाइन फॉर्म फिल होगा वो 27 मार्च से होगा। ओके, सॉरी मैंने 26 मार्च बोला था, 27 मार्च से स्टार्ट होगा और लास्ट डेट है उसकी 24 अप्रैल, ओके, ये याद रखना है, 24 अप्रैल 2022 उसकी लास्ट डेट है। शाम के पाँच बजे तक आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ पर उन लोगों ने वेबसाइट दी हुई है W W W dot N G U dot A C dot in, ये उसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। या तो फिर वहाँ पर अगर ओपन नहीं होता है तो आपको दूसरी जो मतलब कि यहाँ पर वेबसाइट दी हुई है H T T P dot slash P H D dot H N G U dot net, okay, इस वेबसाइट का यूज़ करके आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर सारी चीज़ें बताई गई हैं कि जो भी मतलब कि वेबसाइट पर जो भी अवेलेबल पीएचडी में जो भी सुधार मतलब सुधार हुआ है, ओके, तो उसके जो भी मतलब कि एडमिशन के जो रूल्स हैं, ओके, उसको ध्यान से पढ़ लेना है, ओके। मैं बताती हूँ कि क्या रूल्स है आगे, ओके, इंग्लिश में सारा कुछ दिया हुआ है, पहले मैं इसको बता देती हूँ आपको। उसके बाद यहाँ पर तीसरे नंबर पर ये बताया गया है कि जो भी कैंडिडेट हैं उसके पास मास्टर डिग्री की मतलब कि डिग्री होनी चाहिए, ओके, और जिस सब्जेक्ट में आपने मास्टर डिग्री किया है उसी सब्जेक्ट में आप एप्लीकेशन कर पाओगे, ओके। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं दो दो सब्जेक्ट में मास्टर डिग्री की हुई होती है ना, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि यूजी में कुछ और सब्जेक्ट था और पीजी में कुछ और। यूजी का मतलब अंडर ग्रेजुएशन होता है, जो गुजरात वाले बच्चों को मतलब कि यूजी पीजी क्या है उनको पता नहीं होता, उनको बीए एमए का ही पता होता है, ओके। तो बीए मतलब बैचलर डिग्री जो होती है और एम एम ए में आप मास्टर डिग्री बोलते हैं ना, तो उसी को बैचलर डिग्री को यूजी बोला जाता है और मास्टर डिग्री को पीजी बोला जाता है, पोस्ट ग्रेजुएशन, ओके, क्लियर। तो यहाँ पर आपने मास्टर डिग्री जिस सब्जेक्ट से की है उसी सब्जेक्ट से आपको एप्लीकेशन करनी होगी। फोर्थ नंबर पर यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो भी कैंडिडेट है वो फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट के आ, लास्ट डेट तक वो क्वालिफिकेशन जो भी मांगी गई उस वहाँ तक की उनके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ओके, लास्ट डेट तक की, ओके। जैसे कि कुछ ऐसे बच्चे होंगे ना जिनकी मतलब कि मास्टर की रिज़ल्ट नहीं आई होते और फॉर्म फिल कर देते, तो आपका रिज़ल्ट जो है वो यहाँ पर जो लास्ट डेट दी गई है फॉर्म फिल करने की 24 अप्रैल, वहाँ तक 24 अप्रैल तक आपका रिज़ल्ट आ जाना चाहिए, तभी आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर पाओगे, ओके, ये बात यहाँ पर बताई गई। उसके बाद फिफ्थ नंबर पर ये बताया गया है कि आपके पास मास्टर डिग्री के अंदर यानी कि पीजी के अंदर 55 परसेंट जनरल कैटेगरी वालों के पास होने चाहिए, ईडब्ल्यूएस वालों के भी 55 परसेंट होने चाहिए, ओके।
और वो भी ग्रेसिंग मार्क के अलावा, ओके, कुछ बच्चों का ग्रेसिंग मार्क के साथ 55 परसेंट होते हैं तो वैसे लोगों को यहाँ पर फॉर्म वो फिल नहीं कर पाएँगे। ग्रेसिंग मार्क्स के अलावा यहाँ पर बात की जा रही है, ओके। तो कुछ कभी कभी कुछ बच्चे ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि मैम ग्रेसिंग मार्क्स से हमारे फिफ्टी परसेंट या फिफ्टी फाइव परसेंट हो रहा है तो क्या हम फॉर्म फिल कर सकते हैं? तो इस यूनिवर्सिटी में आप फॉर्म फिल नहीं कर सकते, ओके। उसके बाद S C S T S C B C वाले जो बच्चे हैं उनको नॉन क्रिमिनल, ओके, आ, फिर जो भी वो भी डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं तो उनके डिसेबिलिटी फोर्टी परसेंट डिसेबिलिटी होनी चाहिए। अगर उससे कम डिसेबिलिटी है तो अभी आप यहाँ पर फॉर्म फिल नहीं कर पाओगे, ये बात याद रखना। एक बच्चे ने बार बार मैसेज करके मुझे ये बात पूछी थी कि मैम मेरे फिफ्टी फिफ्टीन परसेंट मेरी डिसेबिलिटी, क्या मैं जी सेट के एग्ज़ाम दे सकता हूँ, दे सकता हूँ। बहुत दिनों तक उसने मुझे, लेकिन जी सेट में ऐसा कोई मतलब क्लियर किया हुआ नहीं था तो मैं उसकी हेल्प नहीं कर पाई। लेकिन यहाँ पर वो पर्सन मुझे आज याद आ गया, इसीलिए मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि जिन बच्चों को डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं तो उनकी डिसेबिलिटी की जो मात्रा है, ओके, वो फोर्टी परसेंट से मतलब फोर्टी परसेंट होनी चाहिए, ओके। फोर्टी परसेंट से ज़्यादा अगर आपकी डिसेबिलिटी है, ओके, तो फिर आप मतलब कि नहीं भर पाओगे, तो सॉरी फोर्टी परसेंट से मतलब कि कम होगी तो, ओके। फिर आगे देखते हैं, एस सी एस टी और ओ बी सी वाले बच्चों के लिए फिफ्टी परसेंट स्कोरिंग होना चाहिए आ, मास्टर के अंदर, ओके, ये बात यहाँ पर बताई गई है। उसके बाद आगे देखते हैं, और नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए और वो भी समय मर्यादा में होना चाहिए। अब ये बात एक और भी बात आ गई है, नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट जिन बच्चों ने निकलवाया होगा, मतलब कि हमारा जो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकलता है, ओके, पहले एक साल का निकलता था, अब मतलब कि 2018 से तीन साल का निकलना स्टार्ट हो चुका था, है ना। तो तीन साल वाले बच्चे होंगे ना, उनका क्या होगा पता है कि इस बार मतलब कि मार्च के एंड में आपका वो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है ना, वो समाप्त हो जाएगा। अगर आप मार्च से पहले मतलब अप्रैल से पहले अगर आप यहाँ पर फॉर्म फिल कर देते हो तो आपको कोई इश्यू नहीं रहेगा, फिर बाद में आप नॉन क्रिमिनल आराम से निकलवा सकते हो। लेकिन जैसे ही आप फर्स्ट अप्रैल को इस यूनिवर्सिटी में फॉर्म फिल कर रहे हो तो फिर आपको नया मतलब कि नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकलवाना पड़ेगा, because हमारा जो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट होता है उसकी लास्ट अवधि होती है मार्च की, ओके, तीस मार्च तक हम वहाँ पर मतलब कि इकतीस मार्च तक हम आ, हमारा वैलिड माना जाता है, ओके, और अप्रैल से नया निकलवाना पड़ता है। तो ये बात जो भी बच्चे ओबीसी वाले बच्चे, एससीबीसी वाले बच्चे हैं, वो लोग खास ध्यान रखें फॉर्म फिल करते टाइम पर। अगर आपने मान लो कि आपका क्रिमिनल इसी बार समाप्त हो रहा है, जिन लोगों ने 2019 में निकलवाया होगा ना उनकी बात है। ओके, 2019 में निकलवाया होगा तो उनका 2022 में मतलब कि समाप्त हो, हो जा रहा होगा, तीन साल कंप्लीट हो जाएगी, है ना। तो वैसे बच्चे या तो फर्स्ट अप्रैल से पहले फॉर्म फिल कर दो, या तो फिर फर्स्ट अप्रैल के बाद अगर आप फॉर्म फिल कर रहे हो तो आपको नया नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकलवाना पड़ेगा। ओके, और जिन बच्चों ने 2020-21 में निकलवाया होगा उनको कोई इश्यू नहीं। ओके, 2019 वाले बच्चों के लिए ये बात बता रही हूँ। चलें आगे देखते हैं कि ओके, जिन बच्चों ने UGC NET, SET, C sir, M Phil ये जो एग्ज़ाम है इनमें से कोई भी एग्ज़ाम अगर पास की हुई है तो उनको मतलब कि फॉर्म तो फिल करना ही है, फॉर्म तो आपको भी फिल करना है। ओके, जिन लोगों ने नेट पास किया है, सेट मतलब जी सेट वाले बच्चे होंगे ना तो वो जी सेट को समझेंगे। ओके, सेट का मतलब होता है हर एक हर एक स्टेट के अंदर सेट मानी जाती है, जैसे हमारे यहाँ सेट को जी सेट बोला जाता है, केरला में सेट से के सेट के नाम से जानते हैं, इसी तरीके से। ओके, तो सेट की एग्ज़ाम है या फिर सीसर नेट जो साइंस फील्ड में जो बच्चे हैं उनके लिए सीसर नेट होती है। ओके, तो इन बच्चों को परीक्षा में से मुक्ति दी जा रही है। ओके, लेकिन फॉर्म तो उनको फिल करना ही है, ये बात याद रखनी। ओके, उसके आगे आगे की बात करते हैं। अब क्या बताया है, ओके, यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि अगर आपकी मार्कशीट के अंदर ग्रेड पॉइंट सिस्टम है, ओके, तो वैसे जो कैंडिडेट हैं उनको परसेंटेज या ग्रेड पॉइंट का मतलब के सर्टिफिकेट जो है वो अपलोड करना पड़ेगा। ओके, ये बताया जा रहा है। उसके बाद आगे देखते हैं कि अच्छा, अब ये इम्पोर्टेंट बात है, आठवें नंबर की मैं आ, मतलब कि नोट पढ़ रही हूँ, वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट है। वो ये कह रहा है कि अगर आपने HNGU university से, मतलब कि हेमचंद्राचार्य नॉर्थ गुजरात यूनिवर्सिटी से अगर आपने मास्टर डिग्री की है, ओके, तो वैसे मतलब कि टोटल जितनी भी सीट्स होती है ना उनमें से 85% सीट्स है वो उन बच्चों के लिए रखी गई है जिन बच्चों ने HNGU university से ही मास्टर डिग्री किया है। ये बात आउट यूनिवर्सिटी वाले, अदर यूनिवर्सिटी वाले और आउट स्टेट वाले बच्चे ध्यान से समझना। ओके, तो यहाँ पर ही बताया जा रहा है टोटल हंड्रेड सीट्स है, उनमें से 85% सीट जो है वो किन बच्चों के लिए हैं, जिन बच्चों ने HNGU university से मास्टर डिग्री किया हुआ है। ओके, याद रखना है आप लोगों को। और बाकी की जो भी यूनिवर्सिटीज़ है, अदर यूनिवर्सिटीज़, चाहे वो गुजरात स्टेट की हो या फिर आउट स्टेट की, ओके, उन सभी को रख लिया है फिफ्टीन परसेंट सीट्स में, ओके। मतलब कि फिफ्टीन परसेंट सीट्स हैं वो किन लोगों के लिए हैं, जो मतलब कि गुजरात की अदर यूनिवर्सिटी है या फिर आउट स्टेट की अदर यूनिवर्सिटी, इन सभी बच्चों का मिलाकर फिफ्टीन परसेंट सीट्स है, ओके। तो जो भी अदर यूनिवर्सिटी वाले बच्चे हैं वो खास ध्यान रखें। यहाँ पर HNGU वालों को तो भाई माला माल कर दिया, एटी फाइव परसेंट सीट दे दी भाई, देखो, ओके। अब ओके, उसके बाद है और उनकी जो भी मतलब कि कैलकुलेशन होगी वो भी इस क्राइटेरिया के मुताबिक ही होगी, ओके। तो ये आपको याद रखना। और हाँ, ये भी बता देती हूँ, 85% कैटेगरी जो मतलब कि 85% का जो क्राइटेरिया उन लोगों ने तय किया है ना, हाँ, कि 100 में से 85 सीट्स जो हैं वो आ, किन के लिए हैं, HNGU से जिन्होंने मास्टर डिग्री की। अब उनको भी दो भागों में डिवाइड किया है और वो दो भागों में कैसे डिवाइड किया है कि 50% सीट्स जो है वो एंट्रेंस एग्ज़ाम पास करने वाले बच्चे होंगे उनके लिए होंगे, और 45% हाँ, कितने होते नहीं, 45 नहीं होंगे, कितने होंगे 85 में से 45 क्राइटेरिया बताया है, ओके, बाकी जो भी है तो 45, हाँ 100% टोटल 85% में से 85% के, ओके, ये बता रही 85% जो सीट्स है वो तो अब हम 100% के रूप में मानेंगे, है ना। तो 85% में से फिफ्टी फाइव परसेंट जो भी सीट्स होंगी वो किसके लिए होंगी, वो होगी एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले बच्चों के लिए। और 45% जो सीट्स होंगी वो होगी आपकी किसके लिए, नेट फिर सेट वाले बच्चे, ओके, एम फिल वाले, सॉरी सीसर नेट वाले बच्चे, उन लोगों के लिए। क्लियर? चलिए अब आगे देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर ये भी बताया गया कि अगर आप पीएचडी में एडमिशन लेते हो और अगर आप दूसरा कोई कोर्स कर रहे हो, ओके, दूसरी जगह पर दूसरी डिग्री प्राप्त कर रहे हो, तो उनमें से किसी एक को ही वैलिड माना जाएगा, ओके। तो आपका यहाँ पर किसी एक को आपको छोड़ना पड़ेगा। जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं पीएचडी भी करते होते हैं, साथ में बीएड भी करते होते हैं, तो दोनों में से एक ही की डिग्री आपकी वैलिड मानी जाएगी। ये तो पहले से ही रूल्स है, ओके। उसके बाद देखते हैं कि यहाँ पर फॉर्म की फ़ीस है पंद्रह सौ रुपीज़, ओके। सभी बच्चों के लिए आ, क्या है, सेम फीस है, पंद्रह सौ रुपीज़ फीस है। उसके बाद है आपको जो भी प्रिंट एप्लीकेशन अप्लाई करने के बाद जो भी एप्लीकेशन प्रिंट है उसको अपने पास रखनी है, ओके, क्योंकि जब भी डॉक्यूमेंट आप मतलब कि वेरीफाई करवाओगे तब वो मांगेंगे।
उसके बाद आगे की, ओके, यहाँ पर सिलेबस की बात कर लेते हैं। ओके, तो सिलेबस में यहाँ पर ये बताया गया है कि 50% आपके रिसर्च मेथड में से आएगा। ओके, देखो मैं हर बार बताती हूँ रिसर्च आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन कुछ बच्चे सच में सीरियसली नहीं लेते। ओके, तो उन लो, उन लोगों के लिए ये बात दोबारा बता रही हूँ कि 50% जो है वो आपका रिसर्च मेथडोलॉजी से आएगा और 50% जो है वो आपका सब्जेक्ट का आता है। यहाँ पर एक बात और है कि 50% जो रिसर्च मेथड बताया है उनमें से 35% जो मतलब है वो आपके रिसर्च के ही क्वेश्चन आएंगे, मतलब कि 50 में से आपके 35 क्वेश्चन रिसर्च के आएंगे। अगर देखो रिसर्च अच्छे से पढ़ लिया ना तो आप अपने स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हो। ओके, because अगर मान लो कि आपका सब्जेक्ट वीक है तो आपके सब्जेक्ट में अगर आपने 20 मार्क्स प्राप्त कर लिए तो आप अगर मान लो कि यहाँ पर रिसर्च के अंदर 30 मार्क्स प्रा-, प्राप्त कर लेते हो तो फिर आपका मतलब कि 50 तो मार्क्स ऐसे ही बन जाते हैं ना। तो रिसर्च को पावरफुल करो, because आगे जाकर भी रिसर्च प्रपोजल भी आपको वहाँ पर प्रेजेंट करनी होती है ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। चलिए, और, अ, 100 क्वेश्चन हो गए, एक क्वेश्चन का एक मार्क्स है यहाँ पर। ओके, उसके बाद यहाँ पर बताया है कि 50% जो रिसर्च मेथड की बात की इनमें से 35% आपके रिसर्च के क्वेश्चन होंगे, 5% जो होंगे वो आपके अलग-अलग है, अ, इंग्लिश प्रोफिशिएंसी से होंगे 5 क्वेश्चन, 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग एबिलिटी से होंगे और 5 क्वेश्चन जो है वो बेसिक कंप्यूटर स्किल्स से होंगे। ओके, तो अभी हमारा आईसीटी का मतलब कि, अ, क्लास चल रहा है आईसीटी के, उसको देख कर जाना है एग्जाम के टाइम पे। ओके, और रीजनिंग वाले तो मैंने गुजराती वालों को करवा दिया है जी सेट के अंदर, तो उसको देख कर जाना, वहीं से क्वेश्चन आते हैं, नंबर सीरीज है, अल्फ़ाबेटिकल सीरीज है, ओके, वो ही पूछे जाते हैं, क्योंकि मैंने पिछली बार भी दी थी एग्ज़ाम। ओके, तो मुझे उतना पता है कि रीजनिंग के अंदर बस नंबर नंबर सीरीज और अल्फ़ाबेटिक सीरीज वैसे क्वेश्चन ही डाले होते हैं। ओके, उसके बाद आगे देखते हैं। ओके, उसमें से आपको लाने हैं 50% स्कोर लाने हैं ओबीसी एससी एसटी वाले बच्चों को। ओके, उसके बाद ओके, सभी बच्चों को 50% स्कोर लाने हैं, 100% में से 50% स्कोर लाने हैं। और ओबीसी एससी एसटी कैटेगरी वाले जो बच्चे हैं और जिन बच्चों की 40% डिसेबिलिटी है वैसे बच्चों को 45% मार्क्स लाने होंगे, ये बात यहाँ पर बताई गई है। ओके, आखिर जाके ये भी बता दिया है कि आगे जाके अगर कोई विवाद खड़ा होता है तो उसका जो निर्णय, आखिरी निर्णय लेने की सत्ता जो है वो, अ, हेमचंद्राचार्य नॉर्थ यूनिवर्सिटी की है। ओके, उसके बाद यहाँ पर मैंने जो बताया आपको 85% सीट है वो HNGU यूनिवर्सिटी में से जिन लोगों ने मास्टर डिग्री किया है उनके लिए है, और 15% जो भी सीट है वो अदर यूनिवर्सिटी और अदर आउट स्टेट में से जो बच्चे हैं उनके लिए। ओके, फिर यही बात है, एटी परसेंट में से फिफ्टी फाइव परसेंट जो एंट्रेंस एग्ज़ाम वाले बच्चों के लिए सीट्स होंगी और फोर्टी फाइव परसेंट सीट जो होगी वो आपकी किसके लिए होगी, नेट सेट वालों के लिए। ओके, बस यही इम्पोर्टेंट चीज़ है। चलिए, ये तो बात हो गई आपके काम की। जो सवाल आप लोग हर बार करते रहते हो तो सारे सवालों का जवाब यहाँ पर आपको दे दिया गया है। चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं थोड़ा सा और यहाँ पर सिलेबस के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। सिलेबस यहाँ पर आपको दिया हुआ है। ओके, सब्जेक्ट नेम यहाँ पर आप देख सकते हो। ओके, और यहाँ से आपको सिलेबस के बाद डाउनलोड आप यहाँ पर से कर सकते हो आपका जो भी मतलब कि सिलेबस है। ओके, अब यहाँ पर एक बात और है कि हिस्ट्री वाले बच्चे हैं उनके लिए यहाँ पर सिलेबस नहीं रखा गया। अब मुझे नहीं पता क्यों नहीं रखा है हिस्ट्री वालों का। ओके, because सीट में हिस्ट्री की सीट बता रहे हैं लेकिन फिर भी नहीं रखा है। ओके, तो ट्वेंटी फोर सब्जेक्ट की यहाँ पर सिलेबस रखा हुआ है, तो आप लोग इन सिलेबस को देख लेना। चलिए, ये हो गई सिलेबस की बात। अब आते हैं स्ट्रक्चर की बात करते हैं, क्वेश्चन पेपर का किस टाइप का क्वेश्चन पेपर होगा वो भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। ओके, अब देखिए यहाँ पर जो लैंग्वेज दी गई है उसको ध्यान में रखना है। ओके, मैनेजमेंट वालों के लिए इंग्लिश लैंग्वेज में पेपर होगा, इंग्लिश वालों को इंग्लिश में होगा, गुजराती वालों को गुजराती में होगा, हिंदी वालों को हिंदी में होगा। ओके, इकोनॉमिक्स वाले बच्चों, economics, accountancy, okay, psychology, education, library science और सोशियोलॉजी, इन लोगों का गुजराती इंग्लिश में होगा। ओके, दोनों लैंग्वेज में। केमिस्ट्री वालों को इंग्लिश में होगा, मैथमेटिक्स वालों को इंग्लिश में होगा, environment and environmental science, okay, मतलब कि कुल मिलाकर यहाँ पर हम ये देख पा रहे हैं कि साइंस फील्ड में जो बच्चे हैं और इंग्लिश वाले जो बच्चे हैं उनका पेपर जो है और कॉमर्स में एक मैनेजमेंट, ओके, इन सभी का पेपर जो है वो ओनली इंग्लिश में होगा। ओके, और बाकी के जो लोग हैं उनका पेपर जो है गुजराती वालों का गुजराती में, हिंदी वालों का हिंदी में है और बाकी के जितने बच्चे हैं उन सबका गुजराती इंग्लिश में। अब यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम है, हिस्ट्री वालों का कहीं पर भी उल्लेख नहीं, पता नहीं हिस्ट्री वालों को पास्ट में डाल दिया। ओके, <laughs> तो उन लोगों का लैंग्वेज भी गुजराती और इंग्लिश में होगा, बिकॉज पिछली बार भी गुजराती इंग्लिश में पेपर था। ओके, चलिए, और ये उसका स्ट्रक्चर बताया हुआ है। तो रिसर्च मेथडोलॉजी है वो सब्जेक्ट वाइज होगा आपका रिसर्च मेथडोलॉजी। ओके, वो भी एमसीक्यूज होंगे थर्टी फाइव मार्क्स के, थर्टी फाइव क्वेश्चन है। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी से पाँच क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग एबिलिटी से पाँच क्वेश्चन आएंगे, बेसिक कंप्यूटर स्किल से भी पाँच क्वेश्चन आएंगे। ओके, और आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो भी आपका सब्जेक्ट है उनके फिफ्टी परसेंट फिफ्टी क्वेश्चन आएंगे। तो ये आपको सिलेबस भी मैंने डिस्कस कर लिया है, क्वेश्चन पेपर भी डिस्कस कर लिया है। ओके, और मैंने आपको बता भी दिया कि कहाँ से आपको प्रिपरेशन करनी है। रीजनिंग मेरे जो भी गुजरात वाले बच्चे हैं, ओके, गुजरात में जी, गुजराती की जी साइट की मतलब कि फोल्डर होगा। ओके, जी साइट का मेरे प्ले यूट्यूब की प्लेलिस्ट पर, वहाँ पर जाके सारे के सारे रीजनिंग के वीडियो देख लेना, बहुत ज़्यादा नहीं है, छः सात वीडियो ही होंगे, ओके। उसको ज़रूर देख के जाना, आप लोगों को ज़रूर बेनिफिट होगा, बिकॉज़ पिछली बार बहुत सारे बच्चे PhD में एडमिशन ले चुके हैं सिर्फ मेरे यूट्यूब चैनल से प्रिपरेशन करके, ओके। रिसर्च की कहाँ कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, रिसर्च मैंने डीपली पढ़ाया है जी सेट वालों को, ओके। और अभी, अभी भी पढ़ा रही हूँ किनको, यूजीसी नेट वालों को हिंदी मीडियम में, गुजराती मीडियम में जिनको देखना है वो लोग जी सेट के वीडियो देखेंगे। और अगर पी वाई क्यूज एम सी क्यूज अगर आपको देखने हैं रिसर्च मेथोडोलॉजी के, तो अभी आपको आई थिंक थर्टी टू या थर्टी थ्री वीडियोस तो सिर्फ मैंने, अ, मतलब कि एम सी क्यूज़ ही करवाए हैं, ओके, रिसर्च के, तो वो भी आप देख कर जाना। चलिए, और उसके बाद हाँ, कंप्यूटर की बात है तो वो आई सी टी आप देख लेना सब लोग, ओके। चलिए, और इंग्लिश वाला है वो आपको खुद से करना है, पाँच, पाँच मार्क्स का। चलिए अब आते हैं कितनी सीट्स अवेलेबल है, ओके, इसको देख लेते हैं, ओके। अब देखिए यहाँ पर सीट्स सारी दी हुई है, तो ये देख लीजिए यहाँ पर सारे सब्जेक्ट की, ओके। देखो यहाँ पर हिस्ट्री वालों की सीट मेंशन की है, ओके, हिस्ट्री वालों के मुझे ध्यान भी हिस्ट्री वाले इसलिए आए हैं क्योंकि मेरे घर में भी एक हिस्ट्री के स्टूडेंट है, ओके, इसलिए ध्यान में आया है ये चीज़ों के। बाकी के सब्जेक्ट में मुझे कुछ मतलब कि अभी कोई ऐसा सब्जेक्ट रह गया हो तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये सारे आप देख सकते हो, ओके। और बहुत सारी सीट्स भी अच्छी हुई है, ओके। और 85% सीट्स जो है वो आपकी किससे हैं, जो लोग मतलब कि HNGU से ही मास्टर किया है उनके लिए ये वाली सीट्स आप देख रहे हैं ना, 85% वाली, ये उन लोगों के लिए सीट्स है, ओके। और उनमें से भी अगर मैं बताऊँ आपको नेट सेट वालों के लिए तो ये सारी सीट है नेट सेट वालों के लिए, ओके। और उसके बाद है यहाँ पर अदर यूनिवर्सिटी की कितनी सीट्स है, तो ये लास्ट वाली कॉलम है वो अदर यूनिवर्सिटी मानो या फिर आउट स्टेट की यूनिवर्सिटी मानो, ओके। सभी के लिए ये 15% जो भी सीट्स है वो आपको दिख रही है, ओके। और ये पूरा का पूरा आप मतलब कि पिक देख रहे हो, और इसकी इमेज, इसकी जो पीडीएफ है वो सारी की सारी मैं ग्रुप के अंदर सारे ग्रुप में डाल देती हूँ, ओके। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब है यहाँ पर रूल्स और रेगुलेशंस, ओके। इसमें एक और चीज़ यहाँ पर है कि, अ, जो भी नया, अ, यूजीसी का जो नया ड्राफ्ट आया ना उसके अकॉर्डिंग कुछ यहाँ पर चेंज किया हुआ है, ओके। तो यहाँ पर ये तो गुजराती में है, ओके, जस्ट वेट, ये भी देख लिया था ना हमने।
चलो वो तो मैं इंस्ट्रक्शन वाला जो है मैंने कहाँ से लिया था मुझे नहीं पता, लेकिन मैंने पढ़ा था। ओके, तो देखिए मैं यहाँ पर आपको बता देती हूँ, उसके अंदर ये लिखा है कि अगर आप PhD कर रहे हैं तो PhD के दौरान अगर किसी वुमेन है, ओके, तो उसको अगर मैटरनिटी लीव चाहिए या फिर मतलब कि बेबी चाइल्ड के लिए आ, कोई लीव चाहिए तो 240 दिन की उनको आ, लीव मिलेगी। और साथ ही साथ यहाँ पर एक थोड़ा सा मतलब कि चेंज किया हुआ है, चेंज ये किया है कि आप PhD आपको मिनिमम थ्री ईयर में करना है। ओके, यूजीसी का जो ड्राफ्ट है ना उसके अंदर दो ईयर का बताया है, यहाँ पर तीन ईयर की बात हो रही है कि तीन ईयर मिनिमम तीन ईयर में आपको क्या करना पड़ेगा, PhD जो है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और मैक्सिमम क्राइटेरिया उन्होंने दिया है छः साल का। ओके, तो ये आपको याद रखना है। मैंने कहीं पर वो इंस्ट्रक्शन देखा था, पढ़ा था, लेकिन शायद मुझे मिल नहीं रहा, अब क्यों नहीं मिल रहा वो मुझे नहीं पता। ओके, तो थोड़ा सा मैं देखकर ग्रुप में भी उसको डाल दूँगी। ओके, चलिए अब आते हैं कैसे ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है। ओके, तो यहाँ पर देखिए किस तरीके से आपको देखो ऑनलाइन प्रोसेस करने के लिए लास्ट नंबर की ये रेड लाइन में दिख रही है, वहाँ पर सिर्फ लिंक को ओपन करके आपको सारे डिटेल्स भरने हैं, रजिस्ट्रेशन करना है। ओके, अभी स्टार्ट नहीं हुआ इसलिए यहाँ पर सिर्फ कैंसिल का बटन दिख रहा है, लेकिन जैसे ही वो आ, कल से मतलब कि सत्ताईस से स्टार्ट होने वाला है ना, तो आज सत्ताईस है तो मतलब कि आज दोपहर से स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपके कैंसिल के बाद पास में ही आपको सबमिट का ऑप्शन भी दिखने लगेगा। ओके, यहाँ पर student name, father name, surname, full name, okay, birth date, फिर आप मेल हो, फीमेल हो, ट्रा, ट्रांसजेंडर हो, जो भी है, ओके, उसको फिल करना है। मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर ऐसा डालना है जो आपका मतलब काम करता हो। <laughs> ओके, ऐसा नहीं कि वहाँ से कोई मैसेज आपको भेजा गया हो और आप तक मैसेज ही ना आए। ओके, तो वैसे मोबाइल नंबर ना डालना प्लीज़। ईमेल आईडी भी वैसे ही डालना जो मतलब आप डेली चेक करते हो। ओके, उसके बाद आधार कार्ड नंबर डालना है। फिर कास्ट कैटेगरी आपको बतानी है, पीजी यूनिवर्सिटी बतानी है कि कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने मतलब कि पीजी किया हुआ है। ओके, उसके बाद है सिलेक्ट कोर्स को करना है और उसके बाद सिलेक्ट सब्जेक्ट करना है और फिर जाके सबमिट करना है। आगे बहुत सारी प्रोसेस है, नो स्टेप के अंदर इसकी प्रोसेस है, कैसे करनी है मैं आपको वो भी बता देती हूँ। ओके, अब यहाँ पर देखिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, पूरा का पूरा मैनुअल दिया हुआ है, तो आप लोगों को कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं, खुद भी आप मोबाइल में भी भर सकते हो ऐसे फॉलो करके। यहाँ पर सारी की सारी चीज़ें देखिए आपको दी हुई है। ओके, और यहाँ पर वेबसाइट भी दी है, उस पर क्लिक करोगे तो अभी वो मतलब कि खुल जाएगी। ओके, और इस तरीके से सारे स्टेप दिए हैं कैसे कैसे फॉर्म फिल करना है और किस तरीके से करना है। अब ये नो स्टेप है आपको, ओके। तो पहला स्टेप है रजिस्ट्रेशन का, उसके बाद आपको करना है पर्सनल इन्फॉर्मेशन को ऐड, उसके बाद रेसिडेंस इंफॉर्मेशन डालनी है, उसके बाद चौथे स्टेप में एजुकेशनल इन्फॉर्मेशन डालनी है, उसके बाद पाँचवें स्टेप में फ़ोटो और सिग्नेचर को डालना है, फिर छठे स्टेप में आपको डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, सातवें में कंफर्म एप्लीकेशन, आठवें में पेमेंट और नौवें में प्रिंट एप्लीकेशन, ओके। और सारे के सारे इस तरह से ग्रीन होने चाहिए, ओके। जैसे ही आप स्टेप को फिल कर देते हो, सबमिट करते हो, तो ऐसे ग्रीन कलर का बनना चाहिए ये सारे के सारे, ओके। तभी जाकर आपकी मतलब कि फॉर्म फॉर्म कंप्लीट फिल हुआ होगा, ओके। तो इस तरीके से सारे के सारे देखो स्टेप भी आपको दिए हुए हैं, तो अच्छी बात है कि इतना सारा अच्छा मैनुअल आपको दिया हुआ है, तो मतलब कि आपको कहीं पर दिक्कत नहीं होगी, ओके। दूसरा है इंफॉर्मेशन फॉर ऑनलाइन पेमेंट, तो ऑनलाइन पेमेंट कैसे करना है वो भी आपको इसी तरीके से मैनुअल के द्वारा दिया हुआ है। तो देखिए इस तरीके से आपको बताया गया है, ओके, कैसे फिल करना है। चलिए उसके बाद है ऑनलाइन पेमेंट पॉलिसी की बात की गई है, तो उसको भी देख लेते हैं, ओके। यहाँ पर सारी पॉलिसी के बारे में बताया गया है, ओके, टर्म कंडीशंस, तो वो आप देख सकते हो और पढ़ लेना अपने आप से, ओके। मतलब कि जो भी साइट है उसको ओपन करके। तो ये सारी दोस्तों थी पूरी इंफॉर्मेशन। आई होप अब आपके पास कोई क्वेश्चन नहीं बचा होगा। अगर क्वेश्चन बचा है तो फिर तो मैं गई पानी, <laughs> मतलब कि गई भैंस पानी में, ऐसा हो जाएगा, ओके। बिकॉज मैंने सारे के सारे डिटेल्स आपको बता दी, कैसे फॉर्म फिल करना, क्या क्या इसकी इंस्ट्रक्शन है, ओके। और आपको पता है कि जब भी मैं वीडियो बनाती हूँ डिटेल्स में ही बनाती ताकि बच्चों को कहीं पर भी दिक्कतें ना आए, ओके। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर सबको, ऑल द बेस्ट, और आप सबको भी यहाँ पर एडमिशन मिल जाए ऐसी शुभकामनाएं। बाय बाय, टेक केयर you, जय श्री कृष्णा।